दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम SBI cards इस पे हम चर्चा करने वाले हैं। बुराइयां भी करेंगे, इनकी अच्छाइयां भी बताएंगे। जब से लिस्ट हुई है, क्या प्राइस पे लिस्टिंग थी, कैसे गिरा, क्यों नहीं बढ़ पा रही है, सारे कारणों पे चर्चा करेंगे। मतलब एक अलग तरीके का एनालिसिस करेंगे। फाइनेंशियल्स भी देखेंगे किस प्रकार से कंपनी जो है ग्रो कर रही है, सेल्स ग्रोथ कैसी है, प्रॉफिट ग्रोथ कैसा है, वो भी हम कंपाउंडिंग देख लेंगे। लेकिन जो मुख्य मुद्दा है कि क्रेडिट कार्ड का, इसके बिजनेस को समझने का, अगर हम समझें तो ये कंपनी की जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे में, और ये एसबीआई बैंक यानी कि जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की सब्सिडरी है। अब इससे स्पष्ट है कि ये सरकार की सब्सिडरी है। Second largest credit card issuer है भारतवर्ष में, जो कि बहुत बड़ा market शेयर है एचडीएफसी के बाद, और अभी पहली ऐसी कंपनी है जो market में लिस्टेड है, उस मामले में ये प्रथम है। उसके उपरांत भी अगर देखें रिटर्न उस हिसाब से आपको बना के नहीं मिल पाए हैं, हम आगे चर्चा करेंगे, देखेंगे। और बिजनेस में अगर देखें तो इनका बहुत बड़े ब्रांड्स के साथ टाई अप है, जैसे कि चाहे उनके इंडिविजुअल क्लाइंट्स हों या कॉर्पोरेट क्लाइंट्स हों, लाइक लाइफस्टाइल से रिलेटेड रिवॉर्ड्स पॉइंट्स हो गए, शॉपिंग्स को लेके, ट्रैवल को लेके, फ्यूल को लेके, आप देखते होंगे कि जो भी पेट्रोल पंप्स होते हैं उनसे भी टाई अप होता है, बैंकिंग पार्टनरशिप होता है। कभी-कभी आप ऑनलाइन कोई चीज़ खरीदते जाते तो आपको डिस्काउंट में मिलता है, है ना। बहुत सारी ई कॉमर्स की साइट्स हैं और बहुत सारे हॉस्पिटल्स हो गए, Air India, Apollo hospitals, BPCL, Etihad guest, fashion food Bazaar, IRCTC, Ola money, Yatra dot com, इस तरीके के जो है ब्रांड्स के साथ इनका टाई अप है। सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा इनको मिलने वाला है अगर देखें तो भारतीय स्टेट बैंक के जितनी भी ब्रांचेस है, करीब बाईस हज़ार के आसपास है पूरे भारतवर्ष में, वहाँ पे इनको अपना संचालन करने का जो है अवसर प्राप्त होता है कि अपने वहाँ से कस्टमर बना सकते हैं। ना तो इनको बहुत एक्सपेंशन करना, ना तो इनको अपनी अलग से ब्रांचेस खोलनी है, ठीक है। और जब से ये ई के वाई सी हो गया है, जब से आधार और पैन लिंक हो गया है, क्योंकि आप देखेंगे उन्नीस सौ अट्ठानवे की कंपनी है, यहाँ से काम कर रही है क्रेडिट कार्ड में, लेकिन जब से ये अब डिजिटलाइजेशन हुआ है तो उस मामले में फटाफट जो है क्रेडिट कार्ड आपका क्रेडिट स्कोर देख के, आप देखते होंगे पेट्रोल पंप पे भी जाते होंगे तो वो लोग आपका सिबिल वगैरह चेक करते हैं और आपको जो है आवेदन करवा देते हैं। तो ये थोड़ा सा इजी हो गया, तो तेज़ी जो है और भी आएगी कस्टमर्स बनाने में, क्रेडिट कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन में। तो ये तो है कंपनी की स्ट्रेंथ, कंपनी काफ़ी अच्छाई, मजबूती। अब यदि बात करें नौ सौ पंद्रह रुपये की प्राइस पे अभी ट्रेड हो रहा है। अगर हाई लो देखते हैं आप, हाई देखिए साल का जो हाई बना चुका है ग्यारह सौ पैंसठ, और 799 लो ये एक साल के दरमियान। अभी जो है 915 पे ट्रेड हो रहा है। एक वर्ष में अगर हम रिटर्न वाइज देख, मान लीजिए किसी ने ठीक एक साल पहले इसमें पैसे डाले हैं, उनको साढ़े ग्यारह प्रतिशत के रिटर्न मिल रहे हैं। जिन्होंने छः महीने पहले इसमें निवेश किया है उनको चौदह परसेंट का लॉस हो रहा है। वर्तमान जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है 81 का है, अर्निंग पर शेयर है दस रुपये। प्राइस टू बुक रेशियो निकल के आ रहा है ट्वेल्व टाइम्स और जो डिलीवरेबल है वो 57 परसेंट से ज़्यादा का है। market कैप बहुत बड़ी है इसकी, अगर देखें एक बड़ी लार्ज कैप शुरू से ही बन के आई है, चौरासी हज़ार पाँच सौ तिरानवे करोड़। और अगर देखा जाए जब ये ग्यारह सौ पैंसठ के आसपास रहा होगा तो एक लाख करोड़ की market समझिए कि पार कर चुका है, जो कि बड़ी-बड़ी कंपनियां जो बहुत सालों से काम कर रही हैं उनकी भी नहीं होगी। 16 मार्च 2020 में जो है इसकी लिस्टिंग हुई और तब से पूरे बाज़ार में गिरावट चल रही थी कोरोना को लेके और भयानक क्रैश हो गई market जब लॉकडाउन लग गया था बीस इक्कीस बाईस मार्च को संभवतः। उसके पश्चात ये भी करीब 500 के आसपास मिल रहा था। उस समय हमने वीडियो बनाया था और हमने काफ़ी एक्युमुलेट किया था 500 के लेवल पे। लेकिन अगर देखा जाए सही मायने में साढ़े सात सौ के आसपास इसका जो आईपीओ प्राइस आया था, मुझे अच्छे से याद है, और काफ़ी गिरावट हो गई थी। इसमें किसी प्रकार का जो है लिस्टिंग गेन नहीं मिला था लोगों को। और यदि साढ़े सात सौ से देखें तो इतने साल बाद भी करीब आने वाले मार्च 2022 से दो साल पूरे हो जाएंगे, लेकिन फिर भी जो है स्टॉक ने आपको इतना ज़्यादा रिटर्न नहीं बना के दिया, इतना बना के देना चाहिए। हो सकता है जिनको अलॉटमेंट मिला हो आज भी वो इन्वेस्टेड हो, तो कोई रिटर्न बहुत खास नहीं मिले हैं। जबकि देखा जाए कोविड के बाद जो रिकवरी हुई market की, उसमें ऐसे ऐसे स्टॉक भी भागे हैं, कई कई गुना हो चुके हैं, जिनके फंडामेंटल्स तो पूछिए ही मत, उनके हैं ही नहीं कुछ। फिर भी हर प्रकार की कंपनियों ने पैसा डबल ट्रिपल कर दिया है। तो इस स्टॉक ने जो है लोगों को निराश किया है। उसका कारण ये नहीं है कि कंपनी ख़राब है या नहीं है, कंपनी बढ़िया है, कंपनी धीरे धीरे ग्रो कर रही है, लेकिन अभी समय लगेगा। यदि हम देखें, मान लीजिए प्रॉफिट लॉस देखते हैं कुछ वर्षों का, 2014-15 से लेकर 2021 के वित्त वर्ष तक, तो रेवेन्यू में काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। जहां 1438 करोड़ का रेवेन्यू 2014 में हुआ करता था, वही वित्त वर्ष 2021 में जो है 9301 करोड़ के आसपास है, जो कि अच्छी सेल्स ग्रोथ है। इसी प्रकार से अगर नेट प्रॉफिट देखते हैं तो वित्त वर्ष 2021 में 985 करोड़ यानी कि 1000 करोड़ के आसपास मान लीजिए, जो कि 2014 में करीब 300 करोड़ के आसपास थी। इस बीच में जो है कोरोना भी आया, लॉकडाउन लगा, तो चूंकि अब शॉपिंग वॉपिंग सब बंद ही थी तो इस वजह से ये भी प्रभावित हुई। साथ ही साथ मोराटोरियम भी लगा, तो बहुत सारे लोग, बहुत लोगों की नौकरियां चली गई होंगी, हो सकता है किसी ने बिल ना पेमेंट किया हो, तो थोड़ा सा एनपीए भी इधर उधर झटका इनको लगा। फिर भी ओवरऑल सब कुछ अगर देखते हुए हम देखते हैं तो जो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखें अगर हम पाँच वर्षों की इकतीस प्रतिशत, जो कि एक अच्छी दिखाई दे रही है, और जो प्रॉफिट ग्रोथ है पाँच वर्षों की अट्ठाईस प्रतिशत, ये भी अच्छी है। तो इस तरीके से मेरे विचार से कंपनी बहुत बढ़िया है, लेकिन शुरू से ही कंपनी आप इतनी बड़ी इक्विटी के साथ आए हैं और साढ़े सात का स्टॉक प्राइस रखा है, एक लाख करोड़ के आसपास market कैप बन जा रही है, हज़ार रुपए के स्टॉक प्राइस के आसपास, कैसे काम चलेगा? सिर्फ एक ही कंपनी सरकारी अच्छी आई थी जो आईआरसीटीसी थी, सही प्राइस पे तीन सौ बीस रुपए पे थी। अब वो बहुत भाग चुकी है, अभी उसने अपने आप को स्प्लिट भी किया। अब रही बात कि फ्यूचर कैसा हो सकता है, देखिए भारतवर्ष में क्रेडिट कार्ड अभी उतना फल फूल नहीं रहा जितना पाश्चात्य देशों में है। वहाँ एक आदमी के पास कई कई कार्ड्स हैं, यहाँ के लोग थोड़ा सा बचते हैं। एक तो कर्जे से, तो लोग थोड़ा सा यहाँ पे कर्जा अवॉइड करते हैं। भारतवर्ष का यह प्रचलन रहा है शुरू से कि बहुत ज़्यादा कर्जे पे बिलीव नहीं करते हैं। और ख़ासकर बॉलीवुड की जो फिल्में कुछ आई हैं ना, दो बीघा ज़मीन वगैरह की किसी ने उनसे कर्जा ले लिया तो कर्जा पे कर्जा, वो चक्रवृद्धि ब्याज बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, तो लोग डर गए हैं, बॉलीवुड फिल्मों से डर गए हैं। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा कर्जे से लोग बचते हैं। कौन लोग क्रेडिट कार्ड्स वगैरह अभी प्रेफर कर रहे हैं? जो लोग प्रॉपर जॉब में हैं, जो लोग व्यवसायी हैं, जो लोग शॉपिंग वगैरह करने में या फिर ट्रेवल करने में ज़्यादा रुचि दिखाते हैं। तो ये धीरे-धीरे बढ़ता जाएगा, जागरूकता बढ़ती जाएगी इस प्रकार से। ऐसा नहीं कि भारतवर्ष में इसका फ्यूचर ब्राइट नहीं है, बहुत सारे क्रेडिट कार्ड होल्डर्स हैं। धीरे-धीरे ये market बहुत बड़ा हो जाएगा, लेकिन समय लगेगा। लेकिन ऑलरेडी जब कोई इतनी बड़ी कंपनी इतनी बड़ी प्राइस के साथ आ जाएगी तो कैसे काम चलेगा। इसी प्रकार से इनकी एक चचेरी बहन है, इंडियन रेलवे finance कॉरपोरेशन। अब देखिए उसको भी एक साल होने को जा रहे हैं, दिसंबर या जनवरी आ जाएगी अगले महीने। उनका भी पच्चीस छब्बीस रुपए का आईपीओ प्राइस आया था और अभी अपने आईपीओ प्राइस से नीचे ही टहल रही। इनका काम है रेलवे के जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको finance करना, बढ़िया कमाती हैं। देखिए वैल्यूएशन वाइज आप देखिए, पी रेशियो देखिए 5.51 का है, अर्निंग पर शेयर है बाईस रुपये का जो स्टॉक प्राइस है उसमें जो है करीब पर शेयर में इसकी चार रुपये तेईस पैसे आसपास कमाई है। पीबी रेशियो देखिए बुक वैल्यू से बुक वैल्यू से स्टॉक प्राइस नीचे चल रहा है, डिलीवरी भी अच्छी है, डिविडेंड देखिए साढ़े चार परसेंट का इस वर्तमान प्राइस के हिसाब से डिविडेंड निकल के आ रहा है। तो इस तरीके से मेरे विचार से जो लोग बहुत ज़्यादा होते हैं ना कि इस समय वर्तमान में एक एक दिन में कुछ कंपनियां तो ऐसी आती है तीन तीन चार चार गुना हो जाती हैं, लेटेंट हो गई, सिगाची हो गई, तो लोगों के अंदर उतना धैर्य नहीं है। जो युवा वर्ग है या फिर जो नया निवेशक है, जो नया market में आया है, खासकर जब से क्रिप्टो करेंसी आई है तब से तो और लोग market से ज़्यादा उम्मीद करने लगे हैं, तो उनको क्या हो जाती है, कुंठा हो जाती है, उनको लगता है कि हमें उस हिसाब से रिटर्न मिल नहीं रहा। तो बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है, किसी प्रकार का इसमें कुछ बहुत बड़ा ऐसा लॉस नहीं होगा, आप ये मान के चलिए। एक समय ऐसा आता है कि finance को लेकर थोड़ा सा ट्रबल में आ जाती हैं जो भी finance से रिलेटेड कंपनियां होती हैं। अब देखिए जो न्यूज़ थी गिरावट का कारण, समय समय पे कुछ सरकारी कंपनियां ऐसे जो है हरकतें कर देती हैं कि जिसकी वजह से गिरावट आ जाती है। The State Bank of India has start charging its credit card customers a fee of rupees 99 plus taxes on all EMI purchases from this month. क्या करने की ज़रूरत थी?
The processing fee will be charged at merchant outlets, e-commerce websites and apps when making payments through SBI credit cards. तो ये जो अननेसेसरी चीज़ें आ जाती हैं, जो ऐड करते हैं या कोई चार्जेस लगाते हैं, इस वजह से थोड़ा सेंटिमेंट बिगड़ जाता है और उस पर्टिकुलर शेयर में गिरावट आ जाती है। तो दोस्तों मेरा यही मानना है कि बहुत ज़्यादा धैर्य हो आपके पास, बहुत बड़ा पेशेंस हो तो ही इस कंपनी में बने रहें आप। अगर आपको लगता है कि कोई ऐसी कंपनी है यहाँ से निकल के वहाँ पे जाने के पश्चात आपको जो है वहाँ मुनाफा बन सकता तो ही निकलें, अन्यथा इतने साल आपने होल्ड किया तो बने रहिए, आज नहीं तो कल ऊपर जाना ही जाना, जिस प्रकार से इनकी बिजनेस ग्रोथ है। मेरे अपने विचार से जो लोग बहुत एग्रेसिव इन्वेस्टर्स हैं वो दूसरे वो दूसरे किसी finance की कंपनी में जा सकते हैं, इवन बजाज finance भी कंसीडर कर सकते हैं। इसमें थोड़ा समय लगेगा, लेकिन इसमें किसी प्रकार का जोखिम भी नहीं है। तो इसमें बहुत ही सधे हुए निवेशक इसमें बने रह सकते हैं, जिनके रोए रोए में पेशेंस कूट के भरा हुआ है, क्योंकि टाइम लग जाता है अच्छी कंपनियों को थोड़ा ऊपर जाने में। और रही बात थोड़ा सा सरकारी कंपनियां, तो वो और आग में घी डालने का काम कर देता है। तो दोस्तों आपके भी कोई विचार हो, कोई सुझाव हो, ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा। धन्यवाद।